अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Haq Mehar. Virsa जिसने वकार को देखते ही देखते पूरी रात गुजार दी, एक भी मिनट वो सो नहीं सकी। सुबह जब वकार ऑफिस गए तो विरसा के सर में बहुत दर्द था। चाय पीना चाहती है, नाश्ता करना चाहती है। तभी तो अपनी सास से बात की तो सास ने पहले तो तंज की कि यहाँ पर हमारी भूख ख़त्म करके तुम्हें भूख लग गई। तो विरसा कहने लगी, मेरे सर में दर्द है, चाय पीना चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे चाय चाहिए। तो यहाँ पर सास बहू का हाथ पकड़ते हुए किचन में ले गई और कहने लगी, अगर तो तुम्हें मैं रुखसत करवा कर लाती बहुत प्रोटोकॉल मिलता तुम्हें, 2 महीने तक इस किचन की तुम्हें शक्ल भी ना देखने देती, लेकिन जैसे तुम आई हो तुम्हें यहाँ पर अपने काम खुद ही करने होंगे। ऐसे ही विरसा अपनी चाय बनाने के साथ साथ किचन के दूसरे काम भी करने लगी। वकार जब शाम को ऑफिस से आया तो विरसा को उसके कमरे में नहीं देखा, परेशान हो गया। विरसा को ढूंढने लगा कि पता नहीं वो कहाँ चली गई, वापस तो नहीं चली गई। अब तो वकार भी सच में परेशान हो चुका है क्योंकि वो भी नहीं चाहता कि विरसा वापस चली जाए। ऐसे में एमन से पूछा तो एमन भाई को किचन में लेकर आती है, ये देखिए ये यहाँ पर हैं। तो विरसा भी चौंक कर पीछे देखती है, क्या हुआ वकार, कुछ चाहिए था, आप आ गए। तो वकार तो विरसा के इस अंदाज पर वाकई शौक रह गया क्योंकि विरसा ऐसे बात कर रही है जैसे सब कुछ नॉर्मली चल रहा है। तभी वकार उसे याद दहानी करवाता है, तुम्हें कनीज़ आज़म बनने की ज़रूरत नहीं, तुम मेहमान हो, मेहमानों की तरह इस घर में रहो, जब तक रहना चाहती हो रह सकती हो, लेकिन आखिर में तुम्हारा ठिकाना यहाँ नहीं है। ये कहते हुए वो तो यहाँ से चला गया। विरसा परेशान हो गई कि वो तो यहीं पर ही अपना आखिरी ठिकाना समझ कर आई है, लेकिन फिर भी सारी बातों को इग्नोर करते हुए वकार जो कि ड्राइंग रूम में जाकर बैठ चुका था उसके लिए दूध का ग्लास ले आती है। तो वकार विरसा के ये अंदाज देखकर परेशान सा हो गया। विरसा तुम जानती भी हो तुम अंगारों पर चल रही हो। तो विरसा कहने लगी, आपके साथ रह रही हूँ, ऐसे में अंगारों पर चलना भी पड़ा तो चल पड़ूंगी, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं, मुझे तो सिर्फ आपके साथ रहना है किसी भी हाल में। तो वकार कहने लगा, इन अंगारों पर चलते हुए सिर्फ पाँव ज़ख्मी नहीं होंगे, जलकर पूरी की पूरी राख हो जाओगी, खाक बन जाओगी। तो विरसा तंसिया मुस्कुराहट मुस्कुराते हुए कहने लगी कि आप मुझे वाकई ऐसे खाक होने देंगे? अगर होने देंगे तो हो जाऊंगी, क्योंकि मैंने देखा है कि आप सबके सामने मेरी साइड लेते हैं, मेरे लिए स्टैंड लेते हैं, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है और इससे पता चलता है कि आपकी मोहब्बत आज भी ज़िंदा है।
और वकार मैं भी तो आपको बहुत चाहती हूँ, इस तरह से हमारा रिश्ता निभ जाएगा। ऐसे ही विरसा ने घर के कामों में दिलचस्पी लेना स्टार्ट कर दी, खाना बनाने लगी। आज खाना विरसा ने बनाया। सास को और वकार को कोई एतराज़ नहीं, लेकिन हारिस साहिब को है, क्योंकि उन्हें लगता है कि विरसा ज़ूबी की जगह ले रही है, उनकी भांजी की जगह, जो कि वो किसी भी सूरत किसी भी कीमत नहीं देना चाहते विरसा को। असल में तो हारिस साहिब अपने मफाद की खातिर ऐसा करना चाहते हैं, क्योंकि ज़ूबी के बाप अकरम साहिब के बहुत से शेयर्स हैं इनकी कंपनी में। अगर तो वो नाराज़ हो जाते हैं तो ये लोग सड़क पर आ जाएंगे। इसलिए तो हारिस साहिब किसी भी सूरत विरसा को कबूल करने को तैयार ही नहीं, खाने की मेज़ पर से उठकर चले जाते हैं। तो विरसा भी कमरे में आ गई। यहाँ पर वकार विरसा को मनाने आता है कि खाना खाओ आकर, लेकिन इतने में ये शैतान ज़ूबी टपक पड़ती है। ज़ूबी टपकी तो बड़ा ही हक जताने लगी वो वकार पर कि वकार को बाजू से पकड़ते हुए उसके कमरे से विरसा के पास से ले गई, बाहर जाकर लॉन में बैठ गई। ऐसे ही वकार और ज़ूबी दोनों बहुत देर तक बातें करते रहे। तो विरसा ज़ूबी चूँकि मेहमान है इसलिए उसके लिए चाय बनाकर ले आती है। वकार तो इस अंदाज पर भी विरसा की तरफ देखता ही रहा और फिर ज़ूबी भी, लेकिन विरसा चाय टेबल पर रखते हुए फ़ौरन ही यहाँ से पलट जाती है, यहाँ से चली जाती है। वकार खुद में ही शर्मिंदा है कि वो क्यों ज़ूबी के साथ इतना वक्त गुजार रहा है जबकि उसकी अपनी बीवी मौजूद है घर में। विरसा जो दोनों को बातें करता देख आई है, किचन में आई, बहुत परेशान है। फिर उसे ऐसा लगा जैसे वकार के साथ किचन में वो बहुत अच्छा वक्त गुजार रही है, लेकिन ये सब कुछ ख्वाब है, हकीकत से बहुत दूर है। ऐसे ही जब वकार कमरे में आया तो विरसा बहुत परेशान थी, क्योंकि उसे ज़ूबी का आना, वकार के साथ घंटों बातें करना अच्छा नहीं लगा। लेकिन फिर भी खैर वो शिकवा करे तो किससे करे। वो खामोश हो जाती है, जिसकी वजह से वकार खूब अच्छे से नोट कर रहा है उसकी खामोशी को। ऐन इसी वक्त सास विरसा को बुला लेती है कि उसका कज़न उससे मिलने आया है। तो विरसा भी उसे लगा कि जैसे फरमान भाई मिलने आए हैं, इसलिए तो बहुत गुस्से में बाहर आती है। यहाँ पर आकर देखा तो आदिल था। तो अब सास कहने लगी, तुम यहाँ पर रहना चाहती हो ना विरसा, क्यों रहना चाहती हो? तो विरसा कह देती है, मेरे शौहर का घर है, वो यहाँ तो क्या कहीं भी रहेंगे, मैं उन्हीं के साथ रहूँगी, उन्हीं के पास। तो सास कहने लगी, ठीक है, तुम्हारा फैसला मुझे कबूल है, मंजूर है, लेकिन तुम भी एक बात ज़रूर सुन लो कि इस घर में तुम्हारे कज़न तुमसे मिलने नहीं आया करेंगे। अगले दिन फरमान ने आकर कितना हंगामा किया, अब ये क्या कुछ नहीं करेगा, हम क्या जानें, मैं रोज़ रोज़ अपने घर में तमाशा बर्दाश्त नहीं करूँगी।
तो आदिल कहने लगा, नहीं आप मुझे गलत समझ रही हैं, मैं तो विरसा को बताने आया हूँ कि इसकी माँ यानी कि मेरी पुप्पो की तबीयत बहुत ख़राब है, विरसा को बहुत मिस करती हैं, एक बार अच्छा होगा कि विरसा उनसे मिल आए ताकि उनकी तबीयत ठीक हो जाए। विरसा ने माँ के बारे में ये सब कुछ सुना तो बहुत परेशान हो गई। ऐसे ही फिर वो अपनी माँ से मिलने भी जाती है। उस वक्त जाती है जब बाप घर पर नहीं होता और माँ अकेली है। ऐसे में वो अपनी माँ से मिलने गई, गले लगकर ज़ारों कतार रोती है। माँ भी बेटी के दुख को बहुत अच्छे से महसूस करती है और वो बेटी को मजबूर नहीं करेगी कि वो घर वापस आ जाए, बल्कि बेटी को फिर से दुआओं में ही रुखसत करेगी कि वो अपने घर में आबाद रहे और वकार के दिल में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो जाए। ऐसे ही कुछ दिन गुजरे कि विरसा को मालूम पड़ गया ज़ूबी ने कुछ रकम दे रखी है वकार को, जिसकी वजह से वकार काफ़ी परेशान है कि लौटा नहीं पा रहे। तभी तो वो अपना चेक लेकर वकार के पास आ जाती है कि इस रकम से अपनी परेशानी दूर कर लें। वकार तो एकदम से परेशान रह गया क्योंकि हारिस साहिब ने बताया था कि विरसा के माँ बाप ये चेक कैश करवा चुके हैं, तो फिर विरसा के पास ये चेक कहाँ से आया। यहाँ पर वकार को क्लिक करेगा कि उसके बाप ने झूठ बोला था, लेकिन दूसरी तरफ वो विरसा पर इस बात को अयान नहीं करेगा बल्कि विरसा पर गुस्सा करेगा। मुझे सिर्फ 50 लाख नहीं चाहिए, 10 करोड़ चाहिए। अगर तुम मेरी ज़िंदगी में शामिल होती हो तो 50 लाख उसकी कीमत अब नहीं है, अब 10 करोड़ है। क्योंकि अकरम अंकल ने, जो कि ज़ूबी के वाली थे, हमारी फैक्ट्री में उन्होंने 10 करोड़ इन्वेस्ट किया है, जिसकी वजह से हमें बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स मिले हैं। उन्होंने बहुत से शेयर्स बाय किए हैं। अगर तो मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ तो उन्हें उस शेयर्स की रकम वापस करनी होगी। क्या है तुम्हारे पास 10 करोड़? ये बात तो अब विरसा को भी परेशान करने लगी कि यही बात इनके रिश्ते टूटने की वजह ना बन जाए। लेकिन है एक तरफ ज़ूबी और दूसरी तरफ फरमान भाई, रिश्ता तो टूटने किनारे पहुंच ही जाएगा क्योंकि ज़ूबी काफ़ी दूर तक आगे निकलने वाली है। अपनी ही इज्जत को दाव पर लगाते हुए वकार को अपनाना चाहती है, तो दूसरी तरफ फरमान साहिब की सोच भी तो इतनी ही घटिया है जितनी ज़ूबी की। वो भी तो विरसा की इज्जत पर बुरी नज़र जमाए बैठा है ताकि वकार उसे छोड़ दे और विरसा मेरे पास आ जाए। फरमान और ज़ूबी की हरकतें काफ़ी सेम सेम हैं, इनके इरादे बहुत ही नेक हैं और एक जैसे हैं। ऐसे में इन दोनों का तो एक दूसरे का पार्टनर ही होना चाहिए। इतना ही मज़ा आएगा कि आगे चलकर ज़ूबी और फरमान की शादी दिखाई जाए, फिर तो ड्रामा सुपर डुपर हिट होने वाला है। फ्रेंड्स, इस बारे में आप क्या कहते हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।